एक बड़ी पुराणी कहावत है कहते हैं दो नाओं की सवारी करने वाले अकसर बीच में गिर जाया करते हैं डूब जाया करते हैं कुछ ऐसा ही क्या पाकिस्तान के साथ हो रहा है 24 गंटे के अंदर अमेरिका ने पाकिस्तान पर सिकंजा कसना सुरू कर दिया है जानेंगे पाकिस्तान को लेकर अब अमेरिका ने क्या किया है तो वहीं ताइवान में बड़ा ही भयानक भुकंप पिछले 24 गंटों में 100 बार दहल रही है ताइवान की धरती जियो पॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है हमेशा की तरह जानने को मिलेगा बहुत कुछ आये जानते हैं इन खबरों को विस्तार से ताइवान की गवर्मेंट ने इस बात को कहा है कि पिछले 24 घंटे के अंदर बहुत ही बार धरती हिल चुकी है और ये जो रियेक्टर स्केल रहा है ये 6.3 रहा है कहा जा रहा है कि कुछ घायल हुए हैं लोग लेकिन कोई मारा नहीं गया है पर ये जो लगातार भिल ही रहा ह है इससे लोग सो नहीं पाए हैं स्लीपलेस नाइट हो गई है लोगों के लिए ये जो लगातार हो रहे हैं पिछले ही हपता ताइवान में भुकंप आया था इसके बाद एक बार फिर से ये भुकंप देखा जा रहा है इसक्रीन पर कुछ तस्वीरें देख रहे हैं आप ताइपे के द्वारा यानि कि ताइवान के द्वारा लगातार प्रेसिडेंट की तरफ से इस तरीके के अलर्ट मेसेज लोगों के पास पहुँच रहे हैं जो कि जब जब भुकंप हो रहा है तब तब ये अलर्ट मेसेज पहुँचते हैं हाला कि इस मेसेज से एक चीश ज इसका भी इंतिजाम ताइवान ने पहले से ही करके रखा हुआ है खेर अब कितना नुकसान हुआ है ये तो आने वाले समय में ही पता चलेगा वहीं दूसरी तरफ एक चीज देखने को मिल रही है कि पाकिस्तान और इरान के बीच बैठक के अभी 24 गंटे भी नहीं बीते हैं और अमेरिका ने असर दिखाना सुरू कर दिया है इरान के राश्पती इबराहिम रैसी सॉमबार को पाकिस्तान की तीन दिनों की यात्रा पर पहुँँचे सॉमबार को रैसी ने कहा कि इरान और पाकिस्तान दोनों देसों के बीच बैपार को अगले 5 सालों में 10 अरब तक ले जाये जाएगा क्योंकि मौझूदा मात्रा स्विकारे नहीं है परदानमंत्री सभास सरीफ के साथ एक मीटिंग के बाद जॉइंट स्टेटमेंट में रईसी नहीं ये ठिपनी की आठ फरवरी को पाकिस्तान में हुए आम चुनाओं के बाद ये किसी राष्ट अध्य इरान और पाकिस्तान के बीच आर्थिक और बैपार की मात्रा बिल्कुल भी स्विकारे नहीं हैं हमने पहले कदम के तोर पर दोनों देसों के बीच बैपार को 10 अरब डॉलर तक बढ़ाने का फैसला लिया है हमने अपने संबोधन में इरानी राष्पती ने पाकिस्तानी लोगों की तारीब की जो यरुसलम की आजादी की मांग करते हैं उन्होंने इसे लेकर कहा कि कुछ सामाने आस्था और धर्म है जो आपस में जुड़े हुए हैं और कोई भी इन्हें अलग नहीं कर सकता है इरानी राष्पती ने कहा कि आपको कुछ ऐसे लोग मिल दरसल इरान और पाकिस्तान की बीच लंबे समय से गैस पाइपलाइन का काम रुका हुआ है पाकिस्तान जब भी इस काम को बढ़ाता है तो अमेरिका पर्तिबंदों की धमकी दे देता है रैसी ने कहा कि इरान के महाल लोगों ने मेरे देश के खिलाप लगाए गए इरान विकास और टेक्लोनोजी का एक उधारन है इरान ने हाली में इजराइल पर एक बड़ा और मिसाइल और ड्रोन हमला किया और इस हमले के बाद इरान पर अमेरिका ने पर्तिबंद लगाए हैं बाइडन ने गुरुवार को एक बयान में कहा कि पर्तिबंदों के इसलामिक रिवुलिशनरी गार्ड कॉप्स और इरान के रक्षा मंत्राले और इरानी सरकार के मिसाइल और ड्रोन प्रोगाम से जुड़े नेताओं और संस्थाओं को निसाना बनाया गया है नए पर्तिबंदों में इरानी ड्रोन के उत्पादन से जुड़े 16 लोगों और और दो संस्थाओं को भी निसाना बनाया गया है अमेरिका ने एरान को इश्टील देने वाली पाँच कम्पनियों के साथ साथ इरान के इसलामिक रिवुलिशनरी गार्ड को साहायता की पेसकस करने वाली तीन कम्पनियों पर भी पर्तिबंद लगाए हैं इसके अलावा अ अमेरिका और अमेरिका ने पाकिस्तान के बैलेस्टिक मिसाइल के साथ एक संदेश भेजा पर लगता है पाकिस्तान इस बात को नहीं समझा इजराइल के साथ युद जैसे हालात के बीच इरान के राश्पती इबराहिम राईसी का जोड़दार स्वागत करने पर अमेरिका न अमेरिका ने ये चेतावनी ऐसे समय पर दी है जब इरानी राश्पती पाकिस्तान के दोरे पर हैं दोनों देसों ने प्रण किया है कि आपसी बैपार को 10 अरब डॉलर तक महचा जाएगा पाकिस्तान ने ये वादा ऐसे समय पर किया है जब इजराइल पर हमले के बाद अमेरिका ने इरान के खिलाब कई नए पर्तिवंद लगाने का एलान किया है अमेरिकी विदेस मंतराले के परवक्ता ने पाकिस्तान का नाम लिये बिना ही का कि हम ऐसे सभी देसों को सलाह दे रहे हैं जो इरान के साथ बिजनेस करने पर विचार कर रहे हैं ऐसे देसों को परतिबंधों के संभावित खत्रे के परति जागुरु करना चाहिए अमेरिकी परवक्ता ने पाकिस्तान के साथ बैपार पर कहा कि अमेरिका पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा निर्यात पजार है यही नहीं अमेरिका पाकिस्तान में निवेस करने वाले सबसे निवेसकों में भी सामिल है अमेरिकी प्रवक्ता ने कहा कि हम पिछले 20 साल से पाकिस्तान में सबसे बड़े निवेसक हैं पाकिस्तान की आर्थिक सफलता हमारे हित में है और हम अपनी भागीदारी को बनाए रखने के लिए आसानवित हैं इस तरह से उन्होंने पाकिस्तान और अमेरिका के बीच आर्थिक रिष्टों के महतों पर जोड़ दिया पाकिस्तान और इरान के बीच बड़ती नजदीकियों पर अमेरिकी प्रवक्ता ने बिना पाकिस्तान का नाम लिये ही पर्तिबंदों की धमकी दे दी उन्होंने कहा कि दुनिया में इरान की इस्थिती को देखते हुए पर्तिबंदों का खत्रा रहेगा अमेरिकी विदेश मंतराले के परवक्ता ने ये धमकी ऐसे समय में दी है जब पाकिस्तान की इतिहास में इरान के साथ रिष्टे सबसे महतपूर्ण चरन पर पहुँच गये हैं दोनों ही देश अपने रिष्टे को भाई चारे वाला बनाना चाहते हैं वो भी तब जब कुछ समय पहले ही दोनों देशों ने एक दूसरे के इलाखे पर मिसाईलेंदागी थी पाकिस्तान अब इरान के साथ गैस पाइपलाइन पर काम करना चाहता है लेकिन अमेरिका इसके लिए मंजूरी नहीं दे रहा है इससे आने वाले समय में पाकिस्तान पर अमेरिकी परतिबंध लग सकते हैं इससे पहले इरान के राश्पती इबराहिम रईसी सोंबार को पाकिस्तान की तीन दिन की यात्रा पर इसलामाबाद पहुँचे थे अब यहाँ पर कई लोग कई बाते कह रहे हैं जैसे कि राजनीतिक विसले सक कामरान यूशुप का कहना है कि छेतर में उथल पुथल के बावजूद इरानी राश्टपती ने पाकिस्तान का दौरा करने का फैसला किया इससे पता चलता है कि तेहरान इसलामाबाद को कितना मह तो देता है उन्होंने कहा कि उनकी यात्रा न केवल दोनों देशों के बीच संबंदों को सुधारेगी खासकर पाकिस्तान के अंदर तहरान के हमले के जवाब में पाकिस्तान द्वारा इरानी छेतर के अंदर हमले के बाद जो यह आर्थिक सहयोग बढ़ रहा है यह कहा ज अधिकार को लेकर अमेरिका ने एक रिपोर्ट दे दी है और इन्होंने बोला कि पाकिस्तान कभी भी मानव अधिकार के दोसी लोगों के ऊपर कारेवाई नहीं करता है फिलाल के लिए ये एक चरण माना जा रहा है पर पाकिस्तान में क्या चीजें सब कुछ नॉर्मल है तो म जैसे कहा जाता है कि ये प्राइवेट वीजिट पी-एम अपने चिकित्सा के लिए करवाने के लिए जा रहे हैं पर गजब की बात है अमेरिका छोड़कर लंदन छोड़कर चाइना हेल्थी सू हल कराने के लिए जा रहे हैं ये थोड़ी अधीब बात लग रही है वैसे आपको क्या लग रहा है इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरू बताएं जल मिलते हैं अगले वीडियो में नई ख़बर के साथ